Hi everyone, Assalamualaikum, It's me Nishu, अगर आप जानते नहीं हो तो तो आज की वीडियो बहुत important है, गर्मिया है, तो गर्मियों में लड़कियों को sweating की बहुत problem होती है, foundation जो है mat नहीं रहती, long lasting नहीं रहती, remove हो जाती है, तो आज की वीडियो इसी के बारे में है, mat foundation को हम long lasting और sweat proof किस तरह से है, tips and tricks बताऊंगी इसी वीडियो में, देखते रही है, subscribe और like जरूर करिएगा, let's start the video, तो सबसे पहली tip है, कि आपने primer से भी पहले setting spray यूज करनी है, कोई भी setting spray आप यूज कर सकते हो, लेकिन setting spray से भी पहले आपका face need and clean होना चाहिए, अच्छे से wash करना है और उसके बाद setting spray को अपने face पर अच्छे से apply करना है, यह आपके पसीने को रोकता है, और यह बहुत ही जबरदस टिप है, ज़रूर यूज करिएगा, इसके बाद आपने primer apply करना है, प्राइमर के लिए कोई भी primer यूज कर सकते हो, जो कि oil free primer हो, उसी को आपने यूज करना है, यहाँ पर प्राइमर का प्राइमर यूज कर रही हूँ, और मैं थोड़ी सी quantity लूँगी और उसे अपने सबसे पहले nose area पे apply करूंगी, T-zone पे, क्योंकि पसीना सबसे ज़्यादा T-zone area पे आता है, और नाक के ऊपर, क्योंकि पोर्स सबसे ज़्यादा नाक पे होते है, और जब आप प इवन texture skin को जो है, वो smooth करता है, even अगर आपके fine lines है, उसको भी smooth out कर देता है, ताकि आपकी base जो है, वो अच्छे से apply हो, most important thing के primers जो है, आपकी skin को protect करता है, foundation के harmful chemicals से, so primer is really important, अच्छा उसके बाद foundation जो आपने select करनी है, हमेशा mattifying foundation आपने select करनी है, अगर आपकी skin oily है, यहा foundation यूज करी हूँ, shade है beige, और मैं थोड़ी सी quantity लोगी, एक तो pump is enough, क्योंकि यह बहुत ही pigmented foundation है, a little goes a long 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 way, इसकी मैंने full review वीडियो बनाई ही, अगर आपने वो नहीं देखी, तो आई बटन पे देख सकते है, तो आपने इसे evenly अपनी पूरी face पे अपलाई किया, उसके बा बात करें, तो इसमें काफी variety है, colors की, but the most important thing, यह वीडियो जो है foundation के बारे में नहीं है, लेकिन foundation जो है, अगर आप long lasting और matte effect चाहते हैं, तो आपने हमेशा matte foundation यूज करनी है, अपने primer के उपर, like oil free primer, उसके बाद matte foundation और उसको फिर आपने सेट करना है, compact powder के साथ, अगर आपक skin, बहुत जादा oily है, तो आप loose powder भी यूज कर सकते हो, यहाँ पर मैं sweet touch का mineral compact powder यूज करी हो, in shade natural, और उसको brush की मदद से उस area पर apply करूँगी, जहां मुझे पसीना बहुत जादा, लेकिन अगर आपको sweating बहुत जादा होती है, तो मैं आपको recommend करूँगी, कि आप face it का loose powder रखता है, तो try that loose powder, तो आप देख सकते हो, यह three steps हमने try किये, और मेरी जो foundation है, वो transfer proof हो चुकी है, अभी फिल हाल, जो fourth step है, मतलब last step जो है, वो है setting spray, आपने setting spray यूज करना है must, क्योंकि वो आपके foundation, आपके powders, इन सब को melt कर देता है, आपके skin के अंदर, ठीक है, उनको ब lasting बनाता है, आप कोई भी mat setting spray यूज कर सकते हो, यहाँ पे मैं gerard की setting spray यूज कर रही हूँ, और इसको मैं अच्छे से mist करूंगी अपने face पे और उसे dry होने दूंगी, आप beauty blender से dab dab कर के भी इसे dry कर सकते हो, लेकिन मैं इसे छोड़ देती हूँ कि ये खुद से ही dry हो जाए, और उसके बाद जहाँ मैं beauty blender यूज करती हूँ, जब ये अच्छे से dry हो जाता है, तो ये थी कुछ steps like mat और long lasting foundation के लिए, जो कि आप कर सकते हो और अपनी foundation को जो है, वो long lasting बना सकते हो, यहाँ मैंने थोड़ा सा make up किया, just a blush, a tint and a mascara and that's it, ये वीडियो बनाने के बाद जो है थे तो you can see the foundation is still looking flawless, totally recommend the foundation, try जरूर करिएगा, अच्छा अगर ये वीडियो आप लोगों के लिए थोड़ी helpful रही हो, तो comment section में मुझे जरूर बताईएगा, मैं इस तरह की और वीडियो भी बनाऊंगी, tip मैं देती चलू साथ-साथ, अगर आपके पास foundation नहीं है, जो कि oil free हो और मैट हो, तो आप foundation अपलाई करो, अपने पास जो भी है आपके loose powder लो और अच्छे से अपने face पर baking करो, मतलब कि under eyes पे धेर सारा loose powder अपलाई करो, अपने upper lip पे अपलाई करो, nose पे, forehead पे, chin पे, और थोड़ी देर रहने दो, थोड़ी देर के बाद उसे dust off कर दो, आपकी foundation जो है, वो super long lasting रहेगी, तो ये थे मेरी तरफ से कुछ tips and tricks, अगर पसंद आये हो, तो मेरी चानल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और लाइक करिएगा इस वीडियो को, तब तक, अल्ला हाफिज!